नमस्कार। वीडियो और वीपीडीओ परीक्षा में आज फिर से अलख जगाएंगे भ्रष्टाचारियों के खिलाफ और भ्रष्टाचार के खिलाफ। दोस्तों, कई लोगों का कहना है कि मैं मुख्यमंत्री धामी जी का कट्टर विरोधी हूँ, BJP वालों का कट्टर दुश्मन हूँ और इसलिए जानबूझ करके छात्रों के आंदोलन को, छात्रों की मांगों को और इस वीडियो के घोटाले को चंपावत चुनाव से जोड़ रहा हूँ। दोस्तों, सबसे पहली बात, ये बात आज स्पष्ट करना आवश्यक मैं समझता हूँ कि अगर मुख्यमंत्री धामी साहब इस परीक्षा में काली भेड़ों को पकड़ने के लिए कोई कड़ा कदम उठा देते हैं, उन भेड़ों को साइड कर देते हैं जिनके ऊपर आरोप लगे हैं, तो मैं यहाँ से अपने खर्चे पर चंपावत जाऊंगा और अगर मैं अपने नाम पर अपने चुनाव लड़ने के लिए 500 वोट इकट्ठा कर सकता हूं तो उनके लिए भी इतनी मेहनत करूंगा। अपने यूट्यूब से अपील करूंगा, फेसबुक से अपील करूंगा, वोकल ऐप से अपील करूंगा कि मुख्यमंत्री साहब को वोट दीजिए और अपने खर्चे पे करूंगा, BJP वालों से कोई एक रुपया नहीं लूंगा। अब इससे बड़ी बात कोई क्या कह सकता है? हम तो चाह रहे हैं कि बस आप भ्रष्टाचारियों का और भ्रष्टाचार का दमन करें, लेकिन मैं फिर कहता हूं कि अगर आपने ऐसा नहीं किया तो मुझसे जितना हो सकेगा मैं आपको हराने के लिए पूरी ताकत लगा दूंगा। मुझे नहीं पता मैं आपके 500 वोट कम कर दूं, 1000 वोट कम कर दूं, लेकिन जितना मुझसे हो सकेगा मैं करूंगा ज़रूर। और अगर आपने भ्रष्टाचार के खिलाफ लड़ाई लड़ी तो मैं समर्थन भी करूंगा ज़रूर। इसमें कोई दो मत, कोई दो टुकराई नहीं। और इंटरनेट पे कह रहा हूँ, यूट्यूब पे कह रहा हूँ, अपनी बातों से पलटने का कोई मतलब नहीं होता। आप करके तो देखिए, आपने भ्रष्टाचारियों को हटाया और उसके बाद मैंने आपका समर्थन नहीं किया, आपके लिए प्रचार नहीं किया, आपके लिए लोगों से हाथ जोड़ के वोट नहीं मांगे, तो दुनिया तो मुझे गद्दार के नाम से जानेगी। और मैं भले ही किसान परिवार से आता हूँ, लेकिन जुबान का बड़ा पक्का हूँ। तो ऐसे में उन आलोचकों का आज मैंने करारा जवाब दे दिया जो मुझे BJP विद्रोही कहते हैं। और दूसरी सबसे बड़ी बात, लोगों के मन में एक कंफ्यूजन है, इसे भी मैं आज दूर करना चाहता हूँ। समस्या यह है कि जो लोग जो लोग ये कह रहे हैं कि ये छात्रों का मुद्दा है, ये VDO VPDO परीक्षा जो UKSSSC की तैयारी करने वाले हैं उनका मुद्दा है, बिल्कुल गलत बात ये कह रहे हैं। उनका मुद्दा ये था जब तक उनकी भर्ती की प्रोसीजर में वो लोग एक्टिव थे, विरोध प्रदर्शन कर रहे थे, उनका मुद्दा था। अब ये uttarakhand की आम जनता का मुद्दा है। क्यों? क्योंकि जो लोग भ्रष्ट तरीके से भर्ती हो रहे हैं। देखिए, दो तरीके के बच्चे हैं। एक तो बेचारा ईमानदारी से मेहनत करके दिन रात अपनी आंख फोड़ के सेलेक्ट हुआ है, उसके सामने कोई चुनौती नहीं है। उसको अपने 20 लाख रुपए, 25 लाख रुपए, 15 लाख रुपए जो पैसे दिए होंगे वसूल तो नहीं करने हैं। जितना भी मिलेगा अपने परिवार की सेवा करेगा, अपने बीवी बच्चों की सेवा करेगा, अपने माँ बाप की सेवा करेगा, अपने परिजनों की सेवा करेगा। उस पर तो कोई दबाव नहीं है। दबाव किसके ऊपर रहेगा? जिसने पेटियों के हिसाब से पैसे पहुंचाए हैं उन्हें वसूल करने का दबाव। और वो किससे, किसके सर से वसूल होंगे? हम जैसे, आप जैसे uttarakhand की हर आम जनता के सर से वो लोग भ्रष्टाचार कर करके उसको सोखेंगे। तो ये मुद्दा तो जो UKSSSC के एस्पिरेंट है उनसे बहुत आगे चल के uttarakhand के एक एक आम जन का मुद्दा है। और इस मुद्दे को एक राजनीतिज्ञ होने के नाते, एक पॉलिटिशियन होने के नाते ना मैं छोड़ सकता हूं, ना मैं भूल सकता हूं। और आलोचक, मेरी बुराई कहने वाले, मुझे गाली देने वाले लोग देते रहे, मुझे रत्ती भर भी फर्क नहीं पड़ता। इनकी गालियों को पचाने की ताकत मुझ में अब आ गई है। एक आपको बताता हूँ, सुपर बर्ग होता है, एक, एक टर्मिनोलॉजी आती है साइंस में कि दवाइयों के संपर्क में रह रह करके अगर विषाणु लगातार उनके संपर्क में रहे तो वो दवाइयों से भी ज़्यादा ताकतवर हो चुका है। तो मैं अब इनकी गालियों से प्रूफ हो चुका हूँ। ये जितना बुरा भला मुझे कहते हैं, जितने मुझे गालियाँ देते हैं, मुझे अब फर्क नहीं पड़ता है, क्योंकि इनकी गालियाँ मैं इतनी खा चुका हूँ इस भ्रष्टाचार के खिलाफ लड़ने के बदले में। इन्होंने क्या-क्या नहीं किया, लेकिन मेरा एजेंडा लगातार चलता रहा था, चलता रहेगा। मैं कहता हूँ जी भर भर के गालियाँ दीजिए, जितनी हो सके उतनी गालियाँ दीजिए, बड़ी से बड़ी गालियाँ दीजिए, लेकिन मैं भ्रष्टाचार के खिलाफ लड़ूंगा और लड़ते रहूंगा। आप कितनी ताकत लगा लीजिए, मुझे नहीं रोक सकते। और आपकी गालियों का भी हाथ जोड़ के स्वागत है। जय देवभूमि, जय uttarakhand, भारत माता की जय हो।